तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीएसएफ की, जिसमें कि यहाँ पे बीएसएफ से ग्रुप बी और ग्रुप सी की पदों की वैकेंसी जारी की गई है, जिसमें कि यहाँ पे सब इंस्पेक्टर, हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल के पदों की वैकेंसी जारी की गई है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कितनी वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई, पोस्ट के अनुसार कितना क्वालिफिकेशन होगा, तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, सिलेक्शन कैसे कराया जाएगा, आपको इस फॉर्म को कैसे फिलअप करना होगा, कंप्लीट जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं। तो इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा और अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि सबसे पहले डिफेंस की सभी जानकारियाँ इसी चैनल पे मिलती रहती हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसमें जो यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जो कि यहाँ पे बीएसएफ से ऑफिशियली यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया गया है और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई सब इंस्पेक्टर के लिए, हेड कांस्टेबल के लिए और कांस्टेबल की पोस्ट के लिए इसमें वैकेंसी जारी की गई है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, जो कि यहाँ पे 2022 का रिक्रूटमेंट यहाँ पे जारी किया गया है। और इसमें जो कैंडिडेट केवल फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, केवल यहाँ पे मेल के लिए वैकेंसी जारी की गई है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं ग्रुप बी और ग्रुप सी की कंबाइंड वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई है। और इसके बाद नीचे यहाँ पे पोस्ट के अनुसार वैकेंसी का डिटेल, एज लिमिट और एजुकेशन क्वालिफिकेशन दिया गया है, जिसमें कि नंबर वन में यहाँ पे दिया ग्रुप बी के लिए, जो कि यहाँ पे एसआई मास्टर के लिए, यानी यहाँ पे दिया गया सब इंस्पेक्टर मास्टर के लिए। और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई है टोटल आठ वैकेंसी है। और इसमें जो आपका एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए बाईस से अट्ठाईस ईयर का एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए। और इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन होगा, जो कि यहाँ पे दिया गया है, आप इसमें बारहवीं पास होने चाहिए, प्लस आपके पास सेकेंड क्लास का मास्टर का सर्टिफिकेट होगा, जो कि यहाँ पे किसी भी सेंट्रल या स्टेट वाटर ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी से या तो आपके पास मरीन डिपार्टमेंट से सर्टिफिकेट होगा मास्टर का, तो ही आप इसमें एसआई मास्टर के अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पे दिया गया एसआई इंजन ड्राइवर के लिए, और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल छः वैकेंसी है। और जो आपका एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए बाईस से अट्ठाईस ईयर का एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए। और इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन होगा, आप इसमें बारहवीं पास होने चाहिए, प्लस आपके पास फर्स्ट क्लास का इंजन ड्राइवर सर्टिफिकेट होगा, तो आप इसे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और इसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पे दिया गया एसआई वर्कशॉप के लिए, और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल दो वैकेंसी है। और जो आपका एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए बीस से पच्चीस ईयर का एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए। और इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन होगा, जो कि यहाँ पे दिया गया आपके पास बैचलर डिग्री होगा मैकेनिकल में, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, या तो आपके पास डिप्लोमा होगा थ्री ईयर डिप्लोमा होगा मैकेनिकल से, या तो आपके पास मरीन से, या तो आपके पास ऑटोमोबाइल से, तो भी आप इसमें एसआई वर्कशॉप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पे दिया गया हेड कांस्टेबल मास्टर के लिए, जो कि यहाँ पे ग्रुप सी की वैकेंसी है। और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल बावन वैकेंसी है। और जो आपके पास क्वालिफिकेशन होगा जो कि यहाँ पे दिया गया, आप इसमें दसवीं पास होने चाहिए, प्लस आपके पास सेरांग का सर्टिफिकेट होगा तो आप इसमें हेड कांस्टेबल मास्टर के लिए अप्लाई कर पाएंगे। और इसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पे दिया गया हेड कांस्टेबल इंजन ड्राइवर के लिए, और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल चौंसठ वैकेंसी है। और जो आपका क्वालिफिकेशन होगा इसमें आपको फॉर्म को फिलअप करने के लिए, जो कि यहाँ पे दिया गया, आप इसमें दसवीं पास होने चाहिए, प्लस आपके पास सेकेंड क्लास का इंजन ड्राइवर सर्टिफिकेट होगा तो आप इसे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और इसमें जो आपका एज लिमिट होगा हेड कांस्टेबल इंजन ड्राइवर के लिए, जो कि यहाँ पे दिया गया है बीस से पच्चीस ईयर का एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए। और इसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पे दिया गया हेड कांस्टेबल वर्कशॉप में, और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल यहाँ पे उन्नीस वैकेंसी है। और जो आपका एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए बीस से पच्चीस ईयर का एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए। और जो आपका क्वालिफिकेशन होगा जो कि यहाँ पे दिया गया, आप इसमें दसवीं पास होने चाहिए, प्लस आपके पास आईटीआई होगा जो कि यहाँ पे दिया गया रिस्पेक्टिव ट्रेड से, यानी यहाँ पे देख सकते हैं ट्रेड के अनुसार वैकेंसी यहाँ पे अलग अलग दी गई है। तो जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे, यानी जिस भी ट्रेड में अप्लाई करेंगे उसी ट्रेड से आपके पास आईटीआई होगा तो आप इसे फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। और इसके बाद लास्ट में यहाँ पे दिया कांस्टेबल क्रू के लिए, और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल 130 वैकेंसी है। और जो आपका एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए 20 से 25 ईयर का एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए। और इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन होगा आप इसमें दसवीं पास होने चाहिए, प्लस आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस होगा जो कि यहाँ पे दिया गया इसमें बोट में यहाँ पे दिया गया बोट ऑपरेशन में आपके पास। और यहाँ पे बताया गया दो सौ पैंसठ एच पी यानी हार्स पावर से कम होना चाहिए, जो आपका बोट एक्सपीरियंस होगा उससे कम होगा तो ही आप इसमें कांस्टेबल क्रू के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं बीच में यहाँ पे कैटेगरी के अनुसार वैकेंसी यहाँ पे दी गई है, तो आप अपने कैटेगरी के अनुसार वैकेंसी को चेक कर लेंगे। और नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट नौकरी डॉट इन पर जा सकते हैं, उसका लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके कैटेगरी वाइज वैकेंसी को चेक कर सकते हैं। और इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको बताया गया है इसका जो स्टार्टिंग डेट है, जब यहाँ पे जो नोटिफिकेशन है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में जारी किया जाएगा, इसके बाद से आप तीस दिनों तक फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और नीचे यहाँ पे आपको दिया गया एज लिमिट को कैलकुलेट करने के लिए, यानी जो आपका एज जो कैलकुलेट होगा इसमें जब स्टार्ट होगा फॉर्म और उसके बाद उसका लास्ट डेट होगा, उसी लास्ट डेट से आपको अपना एज इसमें कैलकुलेट करना होगा।
और इसमें आपको यहाँ पे फीस भी पेमेंट करना होगा, जो कि यहाँ पे दिया गया इसमें जो यहाँ पे ग्रुप बी के लिए अप्लाई करेंगे, यानी यहाँ पे जो एसआई के पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे उनको यहाँ पे दो सौ रुपये का फीस पेमेंट करना होगा। और जो यहाँ पे ग्रुप सी के लिए अप्लाई करेंगे, यानी यहाँ पे हेड कांस्टेबल या कांस्टेबल के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको इसमें सौ रुपये का फीस पेमेंट करना होगा, जो कि यहाँ पे केवल जनरल, ओबीसी और जो कैंडिडेट ईडब्ल्यूएस के होंगे उन्हीं को यहाँ फीस पेमेंट करना होगा। और जो कैंडिडेट एससी, एसटी, एक्स या बीएसएफ के कैंडिडेट होंगे उनको यहाँ पे फॉर्म फिलअप करने के लिए कोई फीस नहीं देना होगा। और ये जो नोटिफिकेशन है अभी यहाँ पे शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और नीचे आपको यहाँ पे बताया गया जो कि यहाँ पे जब इसका जो नोटिफिकेशन है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ या रोजगार समाचार में आएगा, इसके बाद से यहाँ पे बीएसएफ के ऑफिशियल वेबसाइट पर भी नोटिफिकेशन जारी होगा, फुल नोटिफिकेशन, जिसमें कि आपको सिलेक्शन प्रोसेस की जानकारी मिल पाएगी। और जो ज़्यादा जानकारी है मैं आप लोगों को यहाँ पे पहले ही दे चुका हूँ। लेकिन यहाँ पे जो आपका सिलेक्शन होगा, सबसे पहले आपका रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट होने के बाद इसके बाद आपका skill test, medical examination, physical standard, ये सभी आपका प्रोसेस कराया जाएगा। तो अभी यहाँ पे शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है। अगर आप शॉर्ट नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पर जा करके डाउनलोड कर सकते हैं। उसका लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा है तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दीजिए और भी आपके फ्रेंड्स होंगे उन्हें भी जानकारी हो जाए। बीएसएफ में ग्रुप बी और ग्रुप सी की पदों की वैकेंसी जारी की गई है और फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो फिलअप कर सकते हैं। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि सबसे पहले आपको सभी डिफेंस की जानकारियाँ इसी चैनल पे मिलती रहती हैं। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।